केंदेने के तिन बहुत बटे चूट में, एक जदो औरत कहे के मैं पांच मिनट चे त्यार हो किया ही, दुझा जदो मर्द अगों कहे के मैं पांच मिनट चे कार पहुंच रहे हैं, तो तीसरा आज लाहूर के लंदर पावें कोई सेंचरी मार देवे, फिर भी जच जाएगा लेकिन इस तरह होया नहीं, लग, help them, एना ने एक decision लेया के हारिस रौफ के शकल में एक raw, fast, accurate बोलर को मौका देए, और देखें के उसमें वोला छूट जड़ा गया, वो मित थी, वो खतम कर दे था, हारिस रौफ, गुजरा वालद है, कोई पलवान आया हो तो, उनने आग बहुत खुशी होई, लौर जी थी, और फवाद रहना सब भी कुछ खुश नदर आ रहे थे, शुकर है, मेहन तो बहुत कर रहे हैं, बहुत ज़्यदा पैसा बहा रहे हैं, पानी की तरह, हारिस रौफ की जवाब बात कर रहे हैं, गुजरावाला से उसको उनने पिक किया ह टैलेंट हंट जो उनने ने मेरा खाला कोई प्रोग्राम्स किये थे, लौर कलंदर ने उसमें से वो मिला है, उपुशनिटी दी है उसको, बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको उपुशनिटी का इंतजार है कोई आया और उनको उपुशनिटी मिले, आगे क्या होगा, असल चीज़ ये है, टैलेंट हमारे पास बहुत है, इसमें लाहर कलंदर को मैं बिलकुल रती बराबर भी क्रेड़ ने दूँगा, वो इस वज़जा से कि उनने ने उपुशनिटी दी है, उसमें उनकी अपनी भी एक इंटेंशन थी कि भी मार्केटिंग पॉइंट आफ उसे लोगों को बताने के लिए, स्पॉंसर्स को कभी हम भी कर रहे हैं, एक शपशपा चल रहा था, तो अपनी इंटेंशन यह थी बीच में से उनको एक हीरा मिल गया, इस तरह बहुत सारी हीरे इनको मिलेंगे, हीरे हैं पाकिस्ताने, बहुत जरखेश जमीन है, मगर इनक आगे पाथवे किया है, आगे इनका क्या करना है, भी PSL आया, PSL खिलाया और उसके बाद चाहो जी अपने अपने कार, प्लेयर बनाना नहीं है, पाकिस्तान के लिए तैयार करना नहीं है, यह असल चीज है, यह मैं समझता हूँ कि इसको पर जो है, इसके ओपर इनको काम कर करना चाहिए, यह वो पॉइंट है, जिस पे सक्लैन मुश्ताक, राशल लतीफ, यूनिस खान, ऐसे जो पाकिसानी लेजन्स हैं, वो काम कर सकते हैं, सिमिलर्ली इट हापन इन इंडिया इस वर्ल, विन यह यूटिलाइस दियर, यह लेजन्स, उन्होंने उदर चाहिए सच लीग है, इसकी फूचरिस्टिक अप्रोच को करने के लिए, इनको यह क्या तरीका कैसे है, हमारे वियूर्स को आज यह बताएं, कि इसको कैसे डिवेलप कर सकते हैं, हारिस की ही आजम साल लेने, दिखो इनको पैसा सही जगां पे लगाएं ना, पैसा गलत जगां पे ना अपना दिल और दिमाग सही जगां पे लगाएं, एक सिस्टम बनाएं, फरंचाइजी जितने भी हैं, उन्होंने जो टीम ली है, उस रीजन के अंदर, वो क्रिकट को ड्वेल्मेंट करें, पैसा जो वो उधर लगाएं, ग्रास रूट से शुरू करें, जमेदारी लें, प उस्ताथ मुहमद जो हमारे एक्स क्रिकेटर हैं, उनके भी नेवर रहें, बर्मिंगम से तालुक है, लेस्टर का यह जो आइटिंक प्रॉबली यह डारेक्टर था यह एमडी था, वहां से यह दर आये हैं, चांस तू शाइन, आइटिंक वहां पे एक और क्रिकेट की वो फुल टाइम एक स्पोर्ट स्टाफ हो, कोचीज हों जो उनको लुक आफ्टर करें, फिर जाकर कोई पता चलेगा कभी यह पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहे हैं, वरना यह तो जो भी चीज़ें चल रही हैं, माना हमारी अपनी फरंचाइज है, पी एसल, पाकिस्तान की है, और यंग्स्टेज आ रहें, उनको एक उपरचुनिटी मिल रही है, इस लेवल पर क्रिकट खेलने की फॉर्नर्स के साथ, मगर जो जिस तरह काम करना चाहिए, वो उसको संदाब से करना चाहिए, यहां जी, उसमें लेकिंग है, अब कोई स्पिनर नजर नहीं आ रहा है, य पहले पहले भी किया, लेकर यह सवाल आप से इसलिए बार-बार पूछना बंदा है, कि यू आप बिन कोचिंग इंग्लिश टीम आइस वेल, और बुरी दुनिया में आपने निजर लैंड के साथ काम किया, वेस्ट इंडिस के साथ काम किया, पंगलिश के साथ आप काम कर चुके हैं, अनफॉर्चनेटली हमारे अपने जो हैं, वो मिसाल सही नहीं है, लेकिन डाल बराबर वाली बात होगे कि यार, आपको जो है, वो नहीं कुछ कह रहे हैं, मुशी भाई भी जो हैं इसी तरह, आइटिंग वेस्ट इंडिस के साथ काम कर रहे हैं, तो इस वेरी स पालिसी है, अपना बजट है, और अपना स्पोर्ट स्टाफ का जो है, वो उन्होंने करना होता है, इसके उपर मैं अगर ये बात कहूंगा तो लोग ये कहते हैं, जी ये प्रोग्रम करते हैं, अपनी जॉब के चक्कर में हैं, खुद इनको चाहिए भी हमें कोई जॉब श चाहते हैं, मुझे नहीं लेना चाहते हैं, इसमें आप इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे कोई ऐसी बात नहीं है, अला ने सारा निजाम चलाया हुआ हुआ, चल रहा है, मगर पाकिस्तान के जो फ्यूचर है, नوجवान हैं, उनका ख्याल करना चाहिए, और सही जग कुछ नहीं कहा जा सकता है, अगर कहेंगे गई नहीं करना चाहिए, अगर बाल भी बान चाहिए, दुनिया किते चली गई है, इसमें किस पासे लगा रहे हैं, भाई आपकी सोच है, आपने जो कुछ करना है, वो करना है, मैं यहां पे बैठा हूँ, सिर्फ पाकिस्तान के नौजवानों के लिए बात हैं, और आप यह देखो भई, दुनिया में आप किसी से भी पूछ लोगे ना, तो वो यह कहेंगे कि पाकिस्तान में बहुत ज्यादा टैलेंट है, जब भी कोई मेगा इवन्ट होता है, जितने मर्जी पाकिस्तान की परफॉर्मंसिस खराब हो सारे एक्सपर्ट दुनिया के लेजंड्स, सर, जितने भी जिनको सर का खताब मिला, वो जब बैठते हैं, बात करते हैं, कि पाकिस्तान को राइट आफ ना करना, किसी वक्त भी किसी को भी मार देगा, चैंपिन्स टॉफी में क्या हुआ, 92 में इन्जी, आएक अर्ट अट हम काम सही तरीके से करने तो कंसिस्टन सी आ जाएगी, हम लोग कंसिस्टन परफॉर्मेंस देंगे, आज जो आखरी सवाल है, वो बहुत एहम है, और वो आजकल की सिचोईशन के हवाले से, सिकलैन मुश्टाक शो में हमने हमेशा अमन की बात की है, प्यार महबत की है, और जो हम अभी भी बात करेंगे, वो पाकिसान इंडिया के कांटेक्स से बहुत बढ़के है, अब दुनिया एक गलोबल विलिज बनती चली जा रही है, ये नफरत है, हेट्रिड है, इसको बेचना इतना असान क्यों है, लोग कोई भी जंग की, मारधार की बात करें, हर बंद की जिन्दगी बहुत थोड़ी है, अन्परडिक्टेबल है, और इंसान सिर्फ इस दुनिया में महबबत पहलाने के लिया है, सिर्फ महबबत, क्यूंकि अल्ला सालने इसको अकल दी है, शाउर दी है, और अच्छे और बुरे की तमीज दी है, इंसान का दिल अच्छा होग उसकी जबान अच्छी होगी, उसकी नजर अच्छी होगी, उसका दिमाग अच्छा होगा, उसके इस जिसम में से सारे आमाल अच्छे निकलेंगे, दिल खराब होगा, सारी चीज़ें खराब होगा, दिल अच्छे होने चाहिए, दिल में बुस्त हो, दिल बड़ा हो, दिल निकल जाएं अंदर से, नफरते निकल जाएं अंदर से, तोड़ी सी जिन्दीगी है यार, हर किसी ने चले ही जाना है, कोई दर चौधरी बनके रह नहीं सकता, कोई दर जनाब हमेशा के लिए आया ही नहीं है, प्यार पहलाओ, महबत पहलाओ, कहीं पर नफरत की या कोई ऐस क्रेशनल टीम क्वालिफाई कर गया था, मैं में जब ब्रिटिश पासपोर्ट मेला, बैक इन 2004-05 की बात है, तो मुझे से, चीफ सेलेक्टर का भी मेरे जैन में नाम नहीं आ रहा, उसमें मेरे से मीटिंग, उसमें का हो सकत है हम तुमें इंगलेंड के लिए कंसिडर करें, तो what's your thought on that, मैंने का I'll give you answer in couple of days time, दो तीन दीन के बाद मैंने पूछा आपने दोस्तों से, बड़ों से, जितने भी थे एक दो स्कॉलर से भी पूछा, कि मैं पाकिस्तान से 10 साल तकरीबन खेला हूँ, अब ये इधर चांस है, क्या करूँ, क्या रियक्शन होगा, आप क्य कहते हैं, तो उन्होंने का भाई ये एक खेल है, एक खेल है, इसको खेल समझो, और बाकि ये पाकिस्तान, इंगलन, अमेरिका, इंडिया, साओधी, यूई, ये सब, अल्ला ने जमीन के ओपर बाउंडरी नहीं लगाई है, पासपोर्ट भी अल्ला नहीं बनाए, अल्ला न कहता है, ये सब तुम्हारे लिए, तुम इस्तमाल करो इसको, मगर तुम मेरे लिए हो, उपर वाला कहता है कि नफरत पिलाओ, नहीं, उपर वाला कहता है, मात धड़ करो, नहीं, उपर वाला नहीं कहता है, महबत फात आलम, ये वही अलामा एकबाल, जिन्होंने सारे जहा पर अमन नहीं करते हैं जो कह देते हैं महबत फात्या आलम मैं एक और आखरी बात कोट करना चाहिए इसमें हमारे पस अगर यहां पर हम भी बैटके उसी तरह नफरत का परचार करेंगे या कुछ ऐसी बूल देंगे तो शाहिद उसकी रेटिंग के हवाले से ज्यादा हो उस पार पता निसकी क्या चर्चा होगी लेकिन हम तो दोनों जगा के लिए यही पयाम दे रहे हैं मर थोटेश है कोई हुआ है, हमारा दिल रोना चाहिए, उम्हारा दिले रोना चाहिए, चाहिए किसी का भी पच्छा है, किसी की भी बुटेश्नार्थ का भ слыш i है। कोई भी कहीं पर भी मेपहिः में हूं कि मेरा बच्छा प्रॉलममेय हूं Mia Sudan aha. हम सब एक हैं, तो दिल जो है वो साफ होने चाहिए, पाक होने चाहिए, हार किसी के लिए द्या करने चाहिए. पुस्टेगहाइज.com